तो चलिए आज बनाते हैं हम आलू ब्रेड और मैदा से बिल्कुल नया नाश्ता। इसे खाने वाले भी पूछेंगे कि कैसे बनाए, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, बच्चे बड़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। जितना खाने में स्वादिष्ट है उतना बनाने में आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए। तो देखिए जो मैंने ब्रेड थे इसमें से बीच का पार्ट था उसकी मैंने एक रेसिपी अलग बना ली थी, नाश्ता बना दिया था, और ये बचे हुए थे इससे मैं ये नाश्ता बनाने वाली हूँ, क्योंकि इन्हें वेस्ट नहीं फेंकना, बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता इनसे बनकर तैयार होगा। तो चलिए हम इनके लिए एक मिक्सी के जार में डालकर पीस लेते हैं। तो हम मिक्सी के जार में इनके लिए पीस लेते हैं। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जो आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच सके। तो देखिए ऐसे बिल्कुल बारीक मैंने इसे आटे जैसा बना लिया है। तो देखिए बिल्कुल बारीक पिस गया है ये। अब मैं इसमें आधा कप मैदा डाल देती हूँ। आप इसमें गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं, बेसन भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें मैदा का डाला है, आप चावल का आटा हो तो चावल का आटा भी डाल सकते हैं इसमें। तो देखिए इसमें मीडियम साइज़ के दो आलू ले लिए हैं और इस तरह से मैं इनमें अच्छे से कद्दूकस कर देती हूँ आलू को। आलू ज़्यादा नहीं डालने हैं, जितना मतलब हमारे ब्रेड का क्रम्बल है उतना ही हमें आलू डालना है। तो थोड़ी सी आधी चम्मच हम इसमें अजवाइन डाल देते हैं और थोड़ी सी कसूरी मेथी एक चम्मच, इसे भी क्रश करके डाल दें तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर डालिएगा। और स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच सफ़ेद तिल, अच्छे से हम इसे मिक्स करते हैं। तो पहले हम ऐसे ही मिक्स कर लेते हैं, अगर पानी की आवश्यकता होगी तो हम इसमें पानी भी डालेंगे। तो देखिए पहले हम इसी तरह से इसे मिक्स करेंगे अच्छे से। और फ्रेंड्स अगर बहुत ज़्यादा ना टाइट लगाना है इसको और बहुत ना ही ज़्यादा बिल्कुल पतला लगाना है, तो ऐसे एक नॉर्मल जैसे हम रोटी पराठे बनाते हैं ना उस टाइप का ये डो लगा के तैयार करना है। तो देखिए कितना मैंने बिल्कुल एक चम्मच सा पानी लिया था और इसी से ये आटा सेट हो जाएगा। तो देखिए हमारा आटा अच्छे से जुड़ गया है और अब हम इसके लिए 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ते हैं। एक साइड में इसे ढककर 10 मिनट के लिए रख देते हैं और 10 मिनट के बाद हम इसे देखेंगे, जब तक और तैयारी कर लेते हैं हम। तो देखिए इसके लिए स्टफिंग बना लेते हैं। फ्रेंड्स मेरे पास हरा धनिया था, मैंने हरा धनिया डाला। आप इसमें कड़ी पत्ते भी डाल सकते हैं थोड़े से, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। दो चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक चम्मच अदरक कद्दूकस किया हुआ, आधी चम्मच भुना हुआ जीरा और आधी चम्मच चाट मसाला, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर और थोड़े से स्वाद के अनुसार नमक, आधा नींबू का रस। आपके पास नींबू ना हो तो आप आमचूर भी डाल सकते हैं, और दो चम्मच देसी घी।
घी को मेल्ट करके लीजिएगा। तो इस तरह से हम अच्छे से इसे मिक्स करते हैं, स्टफिंग को तैयार कर लेते हैं। बहुत अच्छे से मिक्स कर देते हैं। आप इसमें अगर ताज़ी मेथी हो तो ताज़ी मेथी का भी प्रयोग कर सकते हैं और कसूरी मेथी का भी प्रयोग कर सकते हैं और इसमें कड़ी पत्ते भी डाल सकते हैं। तो देखिए स्टफिंग बन के हमने एक साइड में रख दी। अब जो हमारा आटा है दस मिनट हो चुके हैं, इसे और थोड़ा सा मल लेते हैं। अगर हाथों के चिपके तो आप इसमें घी लेकर इस तरह से इसे लगा लीजिएगा और डो को बिल्कुल सेट कर लीजिएगा। बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बनकर तैयार होता है, बच्चों को तो बहुत पसंद आने वाला है। आप एक बार इस तरीके से बना कर देखिएगा और आपके ब्रेड बच जाते हैं, सैंडविच वगैरह बनाते हैं हम, कोई नाश्ता बनाते हैं उसे फेंकिएगा मत, इस तरह से नाश्ता बनाइएगा उसका। तो अब मैं इसमें से जैसे हम रोटी और पराठे बनाते हैं ना, उस हिसाब के हम इसके पेड़े बना लेते हैं। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जो आपके पास भी ऐसी आसान सी रेसिपी पहुंच सकें। और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए मैंने सभी पेड़े इस तरह से बना लिए हैं। बहुत ही टेस्टी, इतना स्वादिष्ट नाश्ता बनता है। जब कुछ समझ में ना आए ना और कोई मेहमान भी अगर घर पर आ जाए तो इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो थोड़ा सा मैं सूखा आटा ले लिया और इस लोहे को जैसे रोटी के हम परथन लगाते हैं उस हिसाब से इसके भी लगा लेते हैं। और रोटी जो बना रहे हैं ना ही ज़्यादा मोटी बेलनी है और ना ही ज़्यादा पतली। तो इसमें एक चम्मच मैं देसी घी डाल देती हूँ, अच्छे से इसमें परत लगा देते हैं और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे सूखा आटा इस तरह से अच्छे से, जो कि हमारी जो लेयर है वो बहुत अच्छे से खुल जाए। और एक चम्मच डालेंगे हम इसके ऊपर स्टफिंग। एक चम्मच मैंने इसके ऊपर स्टफिंग डाल दी और बहुत अच्छे से इसे मैंने इस पर फैलाया है। तो देखिए इस तरीके से इसे फैला दीजिएगा और इस तरह से इसका रोल बना लीजिएगा, बहुत बिल्कुल टाइट करके, ज़्यादा एकदम खुला हुआ नहीं, बहुत अच्छे से टाइट करके इसका इस तरह से रोल बना लीजिएगा। तो देखिए मैंने बना लिया और इसे चपटा कर लीजिएगा ऊपर से इस तरह से। इतना टेस्टी नाश्ता बनता है, बहुत ही क्रंची क्रिस्पी एकदम लेयरदार जो हमारे स्नैक बनकर तैयार होते हैं फ्रेंड्स। इसे आप चकली भी बोल सकते हैं और जैसे हम मटरी वाली चकली बनाते हैं ना उस टाइप के बहुत ही टेस्टी हमारा नाश्ता बनता है और आसान सी रेसिपी है। देखिए तो इसके लिए मैं इस परत को नीचे की साइड में लगा देती हूँ। इससे क्या है कि ये खुलेगा नहीं, जब हम सेकेंगे तो इसकी लेयर खुलेंगी नहीं, आप नीचे को दबा देंगे तो। इस तरह से इसे बना लीजिएगा, ना ही जैसे बहुत ज़्यादा पतला करना है ना ही बहुत ज़्यादा मोटा। तो देखिए मैंने सभी नाश्ता को इस तरह से बना लिया है और अब हम इसके लिए फ्राई करते हैं।
अब मैंने कढ़ाई रख दी है, इसमें दो मीडियम साइज़ के बड़े चम्मच तेल डाल दिया और इन्हें लगा देती हूँ इसे इस तरह से। आप इसे बिना इसके भी सेक सकते हैं और हल्का सा ऑयल लगा के बिना ऑयल के भी इन्हें सेक सकते हैं मीडियम फ्लेम पर। तो देखिए इस तरह से मैंने ना सेकती हूँ, दो मिनट के बाद इन्हें पलट देते हैं। तो देखिए इस तरह से कलर चेंज होना शुरू हो गया है इनका। तो इस तरह से पलटिएगा हल्के हाथ से, क्योंकि इनकी लेयर नहीं खुलनी चाहिए। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, जब लेयर खुल जाएँगी तो अच्छे नहीं लगेंगी, खाने में भी स्वाद नहीं आएगा। इस तरह से इनके लिए पहले सेक लीजिएगा। जब खाते समय मुँह में जब लेयर खुलती है ना तो टेस्ट तो उस टाइम पर आता है। तो देखिए इस तरह से अलट पलट के हम इन सबको सेक लेते हैं और इतना क्रंची क्रिस्पी बनता है और जो हमारे ब्रेड हैं वो भी वेस्ट नहीं जाते हैं। बहुत ही अच्छा हमारा नाश्ता उनसे बनकर तैयार होता है बचे हुए ब्रेड से। देखिए कितना एकदम क्रिस्पी से सिक गए हैं, तो हम इनके लिए हम निकाल लेते हैं बाहर। देखिए सभी नाश्ता को मैंने इसी तरह से सेक लिया है, बिल्कुल अलट पलट के अच्छे से गोल्डन होने तक। तो देखिए नाश्ता बनकर हमारा तैयार है। इसे टमाटो केचप के साथ, हरी चटनी के साथ, किसी के भी साथ एंजॉय कीजिए। बहुत ही स्वादिष्ट हमारा नाश्ता बनता है फ्रेंड्स। ज़रूर बनाइए, खाइए और अपने फैमिली मेम्बर के साथ शेयर कीजिए। तो देखिए मैं एक खोल कर दिखाती हूँ आपको, गर्म है थोड़ी सी। तो देखिए एक एक लेयर अलग है इसकी और खाने में इतना स्वादिष्ट है कि इसका कोई जवाब नहीं। आप इसे एक बार बनाकर ट्राई करके देखिए, बहुत ही आसान सी रेसिपी। राधे राधे।